Good morning, my dear students. How are you? I hope all of you are well at your homes. Yes, students, before start our study, we will discuss about some good manners. Yes, beta, due to coronavirus, we are at our homes now. हम स्कूल नहीं जा पा रहे, हम अपने घरों में हैं। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपने अपने पेरेंट्स का कहना नहीं मानना। आप अपने पेरेंट्स को ओबे नहीं कर रहे हो, है ना? मैम को पता है जो जो ओबे कर रहे हैं, जो स्टूडेंट ओबे नहीं कर रहे। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ना तो जूम क्लास अटेंड कर रहे हैं, ना ही अपना वर्क प्रॉपरली करते हैं। वाई बेटा? बेटा now you are in first standard and complete your previous notes, attend Zoom class and watch and listen the videos carefully which teachers send you daily. Okay, अपने पेरेंट्स का कहना मानना है और अपना वर्क प्रॉपरली करना है। वही स्टूडेंट इंटेलिजेंट बनेंगे जो जूम क्लास अटेंड करेंगे, वीडियो प्रॉपरली देखेंगे। जूम क्लास सभी स्टूडेंट अटेंड नहीं कर रहे, वाई बेटा? सबने जूम क्लास अटेंड करनी है। Okay, and today we will read our Hindi book. Okay, open your Hindi book, please open your Hindi book and take a pencil in your hand. Open page number 15, lesson number 4. Yes बेटा, पार्ट 4 में क्या है हमारा? स्वरों की मात्राएँ। स्वरों की मात्राएँ। मैम ने आपको बताया था ना, जब हमने स्वर रीड किए थे, व्यंजन रीड किए थे, तब मैम ने आपको बताया था कि स्वरों की का यूज़ मात्राएँ लगाने के लिए होता है। ओके, क्या यूज होता है स्वरों का? मात्राएँ लगाने के लिए यूज होता है। और वो मात्राएँ लगती किसको है? सभी व्यंजनों को ये मात्राएँ यूज़ होती हैं। ओके, जिस भी मात्रा की साउंड आती है वही मात्रा हम यूज़ करते हैं, व्यंजनों पे हम मात्रा यूज़ करते हैं। ओके, यस बेटा, look here, what is this बेटा? क्या है ये? क, क है ना? यस, अब इसको कोई मात्रा यूज़ हुई है? नहीं हुई। ओके, ये बिना मात्रा से अब है ना। बट जब यहाँ पर का की साउंड आए, का, कैसे साउंड आए? का, तो हम क्या करेंगे फिर?
कौन सी मात्रा यूज़ करेंगे? आ की मात्रा यूज़ करेंगे, ओके? क्योंकि का साउंड आ रही है, क प्लस आ, का। का की मात्रा यूज़ कर दी, क्या बन गया अब ये? का। तो मात्रा यूज़ हो गई ना, ये व्यंजन है, क क्या एक व्यंजन है, और आ आ क्या है? स्वर है। स्वरों स्वरों का यूज़ होता है मात्रा लगाने में, ओके? जो स्वरों की साउंड है ये मात्रा लगाने के लिए यूज़ होती है। और देखो व्यंजन क है, क को आ की साउंड आई तो हमने आ की मात्रा यूज़ कर दी तो क का का बन गया, ओके। नेक्स्ट बेटा ख, what is this ख है, ओके। अब इसको कोई मात्रा यूज़ हुई है? नहीं हुई बेटा। अब क्या करेंगे हम, अगर खा बनाना है इसका तो क्या करेंगे हम, आ की मात्रा का यूज़ करेंगे। अब क्या बन गया ये? खा, क्योंकि बैक साइड आ की मात्रा यूज़ हो गई। एंड what is this ग। अभी सिंपल है, बिना मात्रा से है तो उसकी साउंड ग है, बट जब गा साउंड आएगी फिर क्या करेंगे हम, यहाँ पर मात्रा यूज़ करेंगे, आ की मात्रा यूज़ हो गई, ओके, और ग का गा बन गया। नेक्स्ट बेटा घ है, घ का भी सिंपल है अभी ये, इसको क्या करेंगे, अब साउंड आ रही है घ, अब मात्रा यूज हो गई तो आ बैक साइड इसके आ आ गया, घा बन गया, ओके। ऐसे बेटा सभी जो व्यंजन हैं उनको अगर हम आ की मात्रा यूज़ कर लें तो वो आ की साउंड देने लगते हैं। च का चा बन गया, छ का छा, ज का जा, अगर मात्रा यूज़ कर ली तो झ का झा, ओके बेटा। और जो आ की मात्रा है व्यंजन के बैक साइड यूज होती है, ये आ की मात्रा कहाँ यूज होती है, हमेशा व्यंजन के बैक साइड यूज होती है। जैसे हमने यहाँ की है, क के इधर लगाई, इधर तो नहीं यूज़ कर सकते, ये तो रॉन्ग हुई। आ की मात्रा हमेशा व्यंजन के बैक साइड ही यूज़ होती है, okay. Now we will read, yes बेटा, आ की मात्रा, ओके। What is this, चित्र किस चीज़ का है, पिक किसकी है, आम। डाउन साइड क्या राइट किया हुआ है, आम। बेटा जो रेड कलर की है ये सारी आ की मात्रा यूज़ हुई है यहाँ पर, ओके, रेड कलर में। आम, अनार, अब किसको यूज हुई है, न को यूज हुई है तो न की साउंड कैसे लेंगे, ना, अनार। टमाटर, जहाँ मात्रा लगी होती है वहीं हम इसकी साउंड लेते हैं, ओके। ट म को लगी है, माँ बन गया टमाटर। नेक्स्ट ह को आ, क्या बन गया, हाथ, ओके। माला, अब दोनों साइड यूज हुई है, हम दोनों को आ की साउंड से स्पीक करेंगे, माला, ओके। तारा, आपने बेटा यहाँ फिल करना है इनको, ओके।
लुक here बेटा, आपने इनको इस साइड ये देखो लाइंस लगी हुई हैं हमारी फाइव लाइंस और जैसे आप नोटबुक पे फॉर्मेशन में वर्क करते हो ना नीट एंड क्लीन यहाँ फील करोगे आप। ओके ये स्पेस बना हुआ है इधर। पढ़िए और लिखिए, लिखना भी है और पढ़ना भी है ओके तारा ओके दोनों साइड मात्रा यूज़ हुई है, त का ता बन गया, र का रा, तारा, गमला, बालक, मटका, पकवान, समाचार, तलवार। क्लियर? आगे हमारे हैं, पढ़िए और दोहराइए। ये क्या है? वाक्य है, वाक्य बना हुआ है ये। राम, आम, खा, वन वन फिंगर गैप है देखो, है ना? बैक साइड क्या यूज़ हुआ? पूर्ण विराम। पूर्ण विराम क्यों यूज़ करते हैं हम? पहले भी अपने आपको टीचर ने बताया था क्यों यूज़ यूज़ होता है पूर्ण विराम। जहाँ हमारा वाक्य कंप्लीट हो जाता है वहाँ पूर्ण विराम यूज होता है। यहाँ पूर्ण विराम का मतलब होता है कि स्टॉप हो जाना, हम यहाँ पर आकर रुक जाते हैं, वाक्य कंप्लीट हो जाता है। राम आम खा, कमला बाजार जा, स्टॉप हो गए, पूर्ण विराम यूज हुआ है। बादल बरसात साथ लाया, हमारा वाक्य कंप्लीट, पूर्ण विराम। काजल पकवान बना, ओके, पूर्ण विराम यूज हुआ। माता का कहना मान, ओके, पूर्ण विराम। क्लियर? इसको हमने बोलना नहीं है पूर्ण विराम, जिस मैम तो आपको बता रहे हैं ओके कि पूर्ण विराम बैक साइड यूज होता है तो हम स्टॉप हो जाते हैं। रीड ऐसे ही करना है, राम आम खा, कमला बाजार जा, बादल बरसात साथ लाया, काजल पकवान बना, माता का कहना मान। क्लियर बेटा? अपने अच्छे से इनको रीड करना है और फिल भी करना है। ओके ओके बेटा, thanks and have a good day.